मद्रप्रदेश में हर्याना वाला दंगा करवाने की प्लैनिंग में बीजेपी मद्रप्रदेश में हर्याना वाला दंगा करवाना चाहती है बीजेपी अल्पसंखेक समगाई पर अन्याय अत्याचार करती है बीजेपी मद्प्रदेश में बीजेपी हरियाना वाला दंगा करवाना चाहती है बीजेपी तो अलपसंक्यक समदाये पर न्याय और अत्याचार करती है ऐसा न्याय और अत्याचार मैंने जीवन में नहीं देखा मुझे जानकारी मिल रही है कि जैसे हर्याणा के नूर में बीजेपी के लोगों ने दंगा करवाया था वैसा ही दंगा मद्प्रदेश में करवाने की प्लैनिंग कर रही है क्योंकि बीजेपी जानती है, बीजेपी समझती है कि बीजेपी के खिलाब मध्यप्रदेश की जुनता में नाराजगी है ये बयान है मध्यप्रदेश के पूर मुक्यमंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट निता दिगविजेश सिंग का दिख्विजर सिंग कह रहे हैं, मुझे इंपूट मिल रहा है, मध्प्रदेश में बीजेपी हर्याना के नूच ऐसा दंगा करवाना चाहती है अब इनकी योजना बन रही है कि जिस विकार से नू में हर्याना में इन लोगों ने दंगा करवाया था उस तरह का दंगे फसाद कराने की इनकी योजना है, क्योंकि भार्ती जनता पार्टी इस बात को समझती है कि आज हमारे खिलाब इतनी नाराजी है मद्रप्रदेश के पूर मुक्मेंत्री दिग्विजे सिंग ने भोपाल में बड़ा बयान देते हुए बीजेपी पर बड़ा आरोप लगाया है दिग्विजे सिंग ने कहा कि मद्रप्रदेश में बीजेपी हर्याना के नूच ऐसा दंगा करवाना चाहती है अल्प संक्यक संधाय पर अन्याय और अत्याचार बीजेपी ने किया है दिग्विजे सिंग ने आगे कहा मैंने अपने पूरे जीवन में ऐसा नहीं देखा मुझे जानकारी मिल रही है जैसा हर्याना के नूव में इन लोगों ने दंगा करवाया था वो तरह के दंगे करवाने की यूजना कर रही है बीजेपी क्योंकि बीजेपी समस्ती है आज हमारे खिलाब जनता में इतनी नाराजगी है दरसल दिग्विजे सिंग जिस दंगे की बात कर रहे हैं वो दंगा हर्याना के मेवात नूव में 31 जुलाई को ब्रिज मंडल यात्रा निकालने के दोरान हुआ था इसी दोरान यात्रा पर पत्राओं हो गया था देखते ही देखते ही यह दो समदाय में हिंसा में बदल गया सेकडो कारों को आग लगा दी गई साइबर थाने पर भी हमला किया गया दंगाईयों ने पुलिस कर्मियों पर भी हमला किया था नू के बाद सोना में भी पत्राओं और फायरिंग हुई वानों को आग के हवाले कर दिया गया इसके बाद हिंसा की आग नू से फरीदाबाद गुरुग्राम तक फैल गई नू हिंसा मामले में दो होमगाट समेट छे लोगों की मौत हुई है इसके बाद नू फरीदाबाद पलवल समेट कई जगों पर इंटरनेट बंद कर दिया गया था इसके अलावा नू में कर्फ्यू लगाया गया था हर्याणा में हिंसा को लेकर 142 से फाया दर्ज है वही 312 लोगों को गिरफतार किया गया है अकेले गुरुग्राम में हिंसा को लेकर 37 मामले दर्ज किये गया है 70 लोगों को गिरफतार किया गया था जबकि तिरान में लोगों को हिरासत में लिया गया था इसमें से 80 से पूश्टाज कर उन्हें छोड़ दिया गया था नू में हिंसा के बाद 700 से ज़्यादा अवैज संपत्यों पर बुल्डोजर एक्सन हुआ है इसमें से कई ऐसी संपत्यां भी हैं जो इनका इस्तमाल पत्थरबाजी के लिए हुआ था वही नू हिंसा के आरोपी बिट्टू बजरंगी को पुलिस ने उसका फरीदबाद इस्थित घर से ही गरफतार कर चुकी है पुलिस ने हिंसा मामले की जांच के बाद बिट्टू बजरंगी की गरफतारी की थी हरीाना के नू से सुरू हुई हिंसा जिसने गुलगराम और आसपास के जिलों को अपनी चपेट में ले लिया था उस हिंसा का मुख्यारो भी बिट्टू बजरंगी ही था ब्रजमंडल सोभा यात्रा से पहले बिट्टू बजरंगी ने ही सोचल मेडिया पर कई भड़काओं पोस्ट किये थे बिट्टू बजरंगी को लेकार घटना के बाद खुलासा हुआ था